देखिए, श्राद्ध में सबसे बड़ी बात है, दो चीज़ों का बहुत बड़ा महत्व है। पहला श्रद्धा का, दूसरा पवित्रता का। बहुत ज़्यादा ध्यान हमको इस बात का भी रखना है, पवित्रता का। हमारे घर में वैसे तो पवित्रता हमेशा ही रहनी चाहिए, जितनी पवित्रता रहेगी उतना ही अच्छा है। वातावरण, स्वच्छ वातावरण जो है न सिर्फ देवी देवताओं को प्रसन्न रखता है, अपितु आपके मन को भी हर्षित करता है। जब स्वच्छ वातावरण होता है तो आपका मन भी हर्षित होता है। जिन घरों में गंदगी बनी रहती है वहाँ हारी बीमारी भी लगी रहती है, क्लेश बना रहता है, पितृ भी अप्रसन्न होते हैं, देवता भी अप्रसन्न होते हैं। सीधी सी बात है, आपको कहीं बैठना हो, किसी के घर में जाना हो, तो सबसे पहले आप उसी जगह की तरफ रुख करते हैं जहां स्वच्छता हो, कुर्सी साफ सूफ सी हो। प्लेन में जाना हो, ट्रेन में जाना हो तो कौन सी सीट पकड़ते हो? जो अच्छी हो, साफ सूफ हो। हालांकि वो पहले से ही दे देते हैं कि इसी नंबर पे बैठना आपको, पर फिर भी अगर चॉइस मिले तो गंदी हो सीट तो क्या कहेंगे। तो जब हमें स्वच्छता पसंद है तो हमारे पितरों को तो हमसे ज़्यादा होगी, देवताओं को तो हमसे ज़्यादा होगी। इन्हीं सब चीज़ों में थोड़ा सा विशेष ध्यान दें। एक विशेष बात का श्राद्ध करने वाले लोगों को ध्यान देना चाहिए। इसमें लिखा है श्राद्ध का समय कुतुब मुहूर्त, मतलब दोपहर के बाद ही करना चाहिए श्राद्ध, सुबह नहीं करना चाहिए। सुबह देवताओं का समय होता है, शाम को राक्षसों का समय होता है, दोपहर को पितरों का समय होता है, और वो भी जस्ट ओनली 24 मिनट्स। कुतुब मुहूर्त दोपहर के बाद कुल 24 मिनट का समय ब्रह्मा जी ने पितरों को अपराह्न काल दिया है। असमय दिया गया अन्न पितरों तक नहीं पहुंचता है। कई लोग तो सुबह 9 बजे ही सिलटा देते, बोले 9 बजे आ जाना, खा लेना। बोले क्यों, फिर हमें भी खाना है। बहुत से लोग ऐसे मिलते हैं, सुबह 9 बजे आ जाओ, श्राद्ध कर जाओ। इसका मतलब है दोपहर 12 बजे के बाद ही श्राद्ध करना चाहिए। अपराह्न तो 12 बजे के बाद ही होगा। वही अब इसमें स्पष्ट लिखा है, इसका मतलब है कि गलत विधि से किया गया श्राद्ध भी पितरों को नहीं लगता।